नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि चीन और पाकिस्तान UNSC में एक प्रस्ताव लाए हैं जिस पर सुनवाई होने जा रही है, वो भी जो बंद दरवाजों के पीछे। तो भारत इससे इतना मतलब कि ज़्यादा परेशान क्यों नहीं है? इसमें बहुत ज़्यादा टेक्निकल फॉल्ट भी थे, लेकिन इसमें परेशानी भारत ने कोई ऐसा प्रतिक्रिया भी नहीं दी, ना विदेश मंत्रालय से इतनी प्रतिक्रिया। क्यों? क्योंकि एक सामान्य सी मीटिंग इसकी मैं आपको पूरी डिटेल देने वाला हूँ। साथ ही आपको बताऊंगा कि आप कहेंगे कि बहुत से वीडियो लोगों ने कहा कि आपने कहा था कि पोलैंड पोलैंड ने मना कर दिया था, लेकिन अब वो क्यों तैयार हो गया है इस पर चर्चा के लिए, क्योंकि वो अध्यक्ष देश है। तो इसका सबसे बड़ा कारण दोस्तों china. china एक परमानेंट मेंबर है और जो परमानेंट मेंबर प्रस्ताव लाता है उसको सुन उसकी उसको परमिशन देनी पड़ती है, ये एक रूल है। तो दोस्तों इसलिए पोलैंड को तैयार होना पड़ा। जब पाकिस्तान ने कहा था तो पोलैंड ने मना कर दिया था सीधा सीधा। लेकिन दोस्तों इसके बावजूद भी बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे जैसे कि आपके साथ मैं डिस्कस करना चाहूँगा साथ ही, क्यों क्योंकि china और भारत की क्या अंडरस्टैंडिंग हुई है तीन सौ सत्तर पर। जी हाँ, ये एक बहुत बड़ी अंडरस्टैंडिंग है, क्योंकि देखिए अभी जयशंकर जी हमारे विदेश मंत्री वो भी china गए, अब जो एनएसए अजित डोभाल जाने वाले और फिर अक्टूबर में Xi Jinping Chinese president Bharat आने वाले हैं। और उससे पहले एक महीने पहले वो इतनी बड़ी मतलब कि भारत के खिलाफ जाते तो ये एक बड़ी भारत भी इसके लिए कुछ कर सकता था, कड़ी कार्रवाई हो सकती थी। जी हाँ, क्योंकि china की गर्दन भी भारत के हाथ में है, हांगकांग है, तिब्बत है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो क्या अंडरस्टैंडिंग है वो भी मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। चलिए दोस्तों अपनी वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करता हूँ चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि मैं ऐसी बहुत सारी डिफेंस फॉरेन पॉलिसी से रिलेटेड वीडियो लेके आता रहता हूँ। चलिए दोस्तों अपनी वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली बात कि भारत इस जो बंद दरवाजों के पीछे मीटिंग हो रही है इससे परेशान क्यों नहीं है। पहली बात दे, देखिए दोस्तों, ये एक ज, एक नॉर्मल सी मीटिंग है। दूसरी बात इसमें क्या होने वाला है कि बंद दरवाजों के पीछे जो मीटिंग होती है UNSC में, उसमें ना तो कोई मीडिया कर्मी बैठता है, ना ही उसकी बात ऐसे खुलकर की जाती है, ना उसकी कोई बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है, जिससे कि भारत को बदनामी का डर बिल्कुल नहीं है। तीन सौ सत्तर पर कोई खास चर्चा नहीं होगी दुनिया भर में, क्योंकि अगर खुले तौर पर मीटिंग होती तो उसमें मीडिया बैठती, दुनिया भर की मीडिया बैठती बैठती वो कंपलसरी होता है, तो उससे भी भारत बच जाएगा। और दूसरी बात, तीसरी बात जो मेन बात है ना कि अगर ये प्रस्ताव आ भी गया तो भारत के पास एक तुरुप का इक्का तो है ही है, लेकिन इस बार भारत के पास चार चार तुरुप के इक्के हैं। पहली बात, भारत के पास कौन सा सबसे बड़ा तुरुप का इक्का है? रूस। VETO करना ही करना है रूस ने, बिल्कुल करेगा। दूसरी बात, रू, अगर रूस के साथ साथ और कौन करेगा? फ्रांस करेगा ही करेगा। तीसरा देश अमेरिका। अमेरिका अगर पहली बात तो या तो अब्सटेन कर जाएगा क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की वजह से। अगर अगर मैं आपको यकीन दिला दूं, अगर डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट ना होते तो अमेरिका VETO करता भारत के लिए, लेकिन जो डोनाल्ड ट्रंप है उसे निकलना है फिलहाल अफगानिस्तान से, तो वो ब्लैकमेल हो रहा है पा, पाकिस्तान के हाथों, तो शायद वो, लेकिन अगर जरूरत पड़ी दोस्तों की, अगर बाई चांस ऐसा ऐसा तो होगा नहीं खैर, लेकिन बाई चांस अगर रूस या फिर फ्रांस VETO नहीं करते हैं, जो कि करेंगे करेंगे मुझे उम्मीद पूरी है, तो फिर जरूरत पड़ने पर जो VETO होगी वो आएगी, या फिर एक जो अगर एक क्या होगा कि अगर दोनों तरफ से दो दो वोटिंग हो जाए कि ब्रिटेन और चीन साथ आ जाए, जो भी जो मुझे नहीं लगता नामुमकिन है, क्योंकि ब्रिटेन में बोरिस जॉनसन के प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद वो थोड़े भारत के फेवर में हैं, मतलब कि उन्हें डायरेक्ट कंसल्ट किया था पाकिस्तान ने कि वो हस्तक्षेप करें बोरिस जॉनसन भारत में, लेकिन उन्होंने कोई भी इस पर एक सिंगल बयान नहीं दिया। इसके अलावा जो उनके एमपी थे ब्रिटेन में, उन्होंने एक लेटर लिखा था कश्मीर पर, जिन्हें बोरिस जॉनसन ने वापस लौटा दिया था। ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें होती है, हालांकि मैंने इन पर वीडियो नहीं बनाई थी क्योंकि मुझे लगता है कि ब्रिटेन पर इतना ज़्यादा ध्यान देना चाहिए क्योंकि उसका इन्फ्लुएंस बचा इतना। तो दोस्तों भारत के लिए अमेरिका और फ्रांस और जो रूस है और उसके साथ साथ ब्रिटेन भी भारत के साथ आ जाएगा जरूरत पड़ी तो, हालांकि मुझे लगता ही है कि आ जाएंगे चारों देश, तो चार एक से प्रस्ताव खारिज हो ही जाएगा। रही बात china की, तो china की मजबूरी थी दोस्तों, मुझे लगता है जैसे जयशंकर जी के साथ जो मीटिंग हुई थी अभी तीन दिन पहले, उसमें चाइनीज प्राइम मिनिस्टर ने अपने कंसर्न रखे होंगे कि जी हमारा सी पैक है, हमें करना पड़ेगा। तो दोनों देशों के बीच एक अंडरस्टैंडिंग थी, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, और इसी को मद्देनजर रखते हुए उनके साथ ये बातचीत होगी कि हम बस क्लोज डोर मीटिंग करवा लेंगे, जिससे कि पाकिस्तान भी खुश हो जाएगा और आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा। तो इस तरह की चीज़ जरूर हुई होंगी, क्योंकि उससे पहले तो, क्योंकि china को भी दोस्तों पता है उसकी इकोनॉमी सफ़र कर रही है, भारतीय बाजार उसके लिए खुला रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि भारत ने अगर किसी भी प्रोडक्ट मान लिया जाए जो मोबाइल कंपोनेंट आते हैं भारत में मैन्युफैक्चरिंग करती तो है, सैमसंग के अलावा जितने भी चाइनीज़ कंपनी भारत में मैन्युफैक्चरिंग करती है, मैं किसी कंपनी का नाम खराब नहीं कर रहा हूँ, वे ज़्यादातर असेंबल ही करती हैं, यानी चाइनीज़ प्रोडक्ट आते हैं यहाँ पर उन्हें फिट किया जाता है। तो दोस्तों उन पर भारत अगर दस पंद्रह परसेंट टैरिफ ठोक दे तो मोबाइल china के यहाँ पर बिकने बंद हो जाएंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा इन पर महंगे हो जाएंगे। और फिर जो और ज़्यादा दूसरी कंपनियाँ हैं जो जैसे कि सैमसंग है, इसके अलावा दूसरी कंपनियाँ यूरोप से आती हैं, उनके प्रोडक्ट यहाँ पर सस्ते हो जाएंगे, तो china को बहुत बड़ा धक्का एक और लग जाएगा। तो china नहीं चाहता इस तरह की चीज़ें, इसलिए बंद, बंद कमरे के बीच मीटिंग हुई, नहीं तो ये मीटिंग, क्योंकि अगर china चाहता दोस्तों तो ये क्लोज डोर में मीटिंग नहीं होती है, ओपन डोर भी हो सकती थी, क्योंकि वो एक UNSC का परमानेंट मेंबर है। तो इन चीज़ों को मुझे मद्देनजर रखते हुए मुझे लगता है कि ऐसा है कि भारत और china के बीच कुछ ना कुछ तो अंडरस्टैंडिंग थी इस मसले पर, लेकिन फिर भी भारत को इस china से सावधान रहना चाहिए, क्योंकि हमेशा से china का स्वभाव ये धोखा देना। तो दोस्तों लेकिन इस सब मसले में हमें रूस की तारीफ करनी होगी, क्योंकि रूस ही एकमात्र देश है जो खुलकर भारत के समर्थन में आया है। उसके हालांकि कई कारण है, क्योंकि देखिए जब क्रीमिया का क्राइसिस हुआ था, जब क्रीमिया एनेक्स किया था Russia ने, तो भारत एकमात्र लोकतांत्रिक देश था, डेमोक्रेटिक देश था, बड़ा सबसे बड़ा डेमोक्रेटिक था ही, लेकिन एकमात्र डेमोक्रेटिक देश था जिसने रूस का खुलकर समर्थन किया था। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने खुलकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि हम रूस का इस मसले पर समर्थन करते हैं। तो ये एक बड़ी बात है, इसलिए रूस को भी भारत के एक तरह से उधार भी उतारना था। दूसरी बात ये भी है कि इस ये एक भारत को अमेरिका के प्रभाव में जितना ज़्यादा आता रहा है उससे भी हटाने की रूस की एक कोशिश भी है। लेकिन हमें तारीफ करनी पड़ेगी कि भारत का समर्थन किया है और बड़े पैमाने पर रूस ने समर्थन किया है भारत का हमेशा से और इस बार भी। लेकिन मुझे लग रहा था और जितने भी बड़े विशेषज्ञ थे उन्हें लग रहा था कि अमेरिका भारत का साथ देगा, लेकिन अभी डोनाल्ड ट्रंप है। डोनाल्ड ट्रंप के होते हुए ना तो मुझे लग रहा है अब ना किसी और को लग रहा है। अगर डोनाल्ड ट्रंप नहीं होते या फिर ओबामा होते तो भारत का खुलकर समर्थन आता। साथ ही जो ओबामा थे वो तो खुलकर भारत के समर्थन में बयान भी दे सकते थे, लेकिन जब से डोनाल्ड ट्रंप आए हैं उनके पता नहीं क्या चल रहा है दिमाग में, उन्हें हर चीज़ के लिए पैसा ही चाहिए। डोनाल्ड ट्रंप अगर 2020 के बाद नहीं बनते तो भारत एक तरह से फिर हमें उम्मीद कर सकते हैं कि अमेरिका भारत के लिए एक बड़ा समर्थन कर सके। अगर भारत को UNSC की परमानेंट सीट चाहिए दोस्तों तो अमेरिका का समर्थन जरूरी है, क्योंकि अमेरिका का समर्थन आ जाएगा तो ऑटोमेटिकली यूके का भी समर्थन भारत को मिल जाएगा। रही बात china की, तो china को अगर कोई टैकल कर सकता है देश, वो भी अमेरिका ही है। अमेरिका इस किसी ना किसी तरीके से सैंक्शन के या किसी और तरीके से डरा कर चीन को एक तरह से जो भारत को परमानेंट जो सीट मिलेगी उसकी उस पर दावेदारी पर हामी भरवा सकता है। इसके लिए मैं एक वीडियो बना दूंगा अगर आप चाहेंगे कि भारत को कैसे UNSC की परमानेंट सीट मिल सकती है, अगर आप चाहेंगे तो। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, क्योंकि अगर ज़्यादा अपडेट आती है इस मीटिंग के बारे में, कुछ बड़ा होता है तो ही मैं इसके बारे में कल सुबह या कल शाम तक मैं इस पर डिटेल वीडियो बना दूंगा, आप टेंशन मत लीजिएगा। कुछ भी इस पर डिटेल आती है, बड़ी डिटेल आती है जो भारत के खिलाफ जा रही है या भारत के समर्थन में आ रही है, तो इस पर वीडियो में बना दूंगा। हालांकि ऐसा कुछ होने नहीं वाला है, एक नॉर्मल सी मीटिंग है दोस्तों। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को मिस नहीं करोगे, नहीं तो बहुत सारी वीडियो आप मिस कर जाते हो, फिर कमेंट सेक्शन में कहते हो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के बाद फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.